तो आज सीधी बाज़ार वाली जो Chowmein है ना, आपके घर में बनने वाली है। स्ट्रीट वाली फ़ूड किसे नहीं पसंद है? स्ट्रीट वाली फ़ूड में अगर आपको Chowmein मिल जाए तो उसका क्या कहना। तो बिना टाइम वेस्ट किए तो चलिए स्टार्ट करते हैं Chowmein बनाना। इसके लिए आपको सब्जियाँ लेना होगी। जो सब्ज़ी आपको पसंद है आप उस हिसाब से सब्जियाँ ले सकती है, लेकिन कैप्सिकम, गाजर, कैबेज जो है बहुत अच्छी लगती है। तो आपको डेढ़ लीटर पानी में तेल डाल देना है और नमक डालकर गर्म कर लेना है। उसके बाद आपको इसमें Chowmein डाल देना है। तो Chowmein को डालते वक्त आपको इसे तोड़ना नहीं है, आपको इस तरीके ही पानी में डाल देना है, क्योंकि जो बाज़ार में हम Chowmein खाते हैं वो लंबी लंबी रहती है और अच्छी लगती है वो खाने में भी और दिखने में भी। तो आपको इसे छोटा नहीं तोड़ना है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं Chowmein की। तो बाज़ार में जो Chowmein यूज़ होती है ना, वो दो तरह की Chowmein होती है। एक पतली वाली Chowmein होती है और एक मोटी वाली Chowmein होती है। तो जो स्ट्रीट में यूज़ होती है ना, वो लोग मोटे Chowmein का इस्तेमाल करते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको Chowmein को 80 परसेंट तक पकाना है, ज़्यादा नहीं गलाना है, ये चीज़ का भी ध्यान रखना है। इसे पकने में चार से पाँच मिनट लग जाती है, क्योंकि ये मोटी Chowmein है इसलिए। तो Chowmein जो है वो 80 परसेंट पक चुकी है, तो हम इसे चूल्हे से उतार लेंगे और इसे अब हम छान लेंगे। तो आपको एक छन्नी की सहायता से इसे छान लेना है। छानने के बाद तुरंत आपको इसे ठंडे पानी से धो देना है और इसमें आपको डाल देना है रिफाइंड ऑयल, क्योंकि इससे आपकी Chowmein जो है स्टिकी नहीं बनेगी। तो बाज़ार में ये टिप्स जो है फॉलो की जाती है। तो आप देख सकते हैं कि Chowmein जो है कितनी अच्छी लंबी और खिली खिली बनी है। तो आपको इसमें सरसों तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि सरसों तेल अगर आप उसमें डाल देंगे ना तो वो कच्ची लगती है खाने में। तो ये देखिए, अब मैंने यहाँ पर तेल लिया है, रिफाइंड ऑयल है, और इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो प्याज मैंने एक मीडियम लिया है और प्याज को आपको इस तरीके से कट करना है। तो प्याज डालने के बाद हम इसे इस तरीके से चला लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। तो जैसा आपको तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप यहाँ पे हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। हरी मिर्च डालने के बाद हम इसे इस तरीके से फिर से चला लेंगे। तो प्याज जो है आपको ज़्यादा इसमें नहीं पकाना है, प्याज जो है वो थोड़ी कच्ची रहती है। तो हम यहाँ पर सिर्फ प्याज को लाल करेंगे, यानी कि प्याज का जो स्मेल है ना वो निकालेंगे बस। और इसमें अब हम डाल देंगे सब्जी। तो सब्जी में मैं सबसे पहले इस्तेमाल कर रही हूँ कैबेज। तो बाज़ार वाली जो Chowmein होती है ना, उसमें कैबेज का इस्तेमाल अच्छी खासी होती है, यानी कि कैबेज और जो कैप्सिकम होती है उनसे ही Chowmein में जो होती है स्वाद होती है। तो इसलिए आपको भी मेरी सजेशन रहेगी कि कैबेज का इस्तेमाल ज़रूर करें। और इसमें हम डाल देंगे गाजर। तो गाजर आपको इस तरीके से पतले पतले करके कट करना है और इस तरीके से लंबे शेप में दिखने में भी अच्छी लगती है। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है कैप्सिकम। तो कैप्सिकम भी आपको इस तरीके से पतले करके कट करके डालना है। इससे कैप्सिकम की जो स्मेल है ना Chowmein में बहुत अच्छी आती है। तो आप यहाँ पे एक कैप्सिकम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेसिकली मैंने अपने Chowmein में तीन सब्जियों का इस्तेमाल किया है। तो स्ट्रीट में ये तीन सब्जी तो इस्तेमाल की ही जाती है, तो आप भी कोशिश करिएगा कि ये तीन सब्जी का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो ये सब्जियों को आपको ज़्यादा नहीं पकाना है। मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि प्याज हो या सब्जी हो वो आधी पकती है, क्योंकि ये Chowmein में थोड़ी कच्ची अच्छी लगती है खाने में।
तो सब्जियों को मैंने दो मिनट तक पकाया है, आप देख सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे Chowmein. तो स्ट्रीट में जो Chowmein बनती है ना, वो एक साथ सारा Chowmein नहीं डालते हैं, वो थोड़ा थोड़ा करके सब्जियों के साथ फ्राई करके वो कस्टमर को सर्व करते हैं। तो आप भी बिल्कुल इसी तरीके से पकाएं। आपको क्या करना है, जैसे सब्जी बन जाएगी तो आप उसमें Chowmein डालकर इसे पका लें। मतलब जितनी क्वांटिटी में आपको किसी को सर्व करना है या खिलाना है, उतनी क्वांटिटी में इसे पका लें। इससे क्या होगी, Chowmein जब भी आप किसी को खिलाएंगे तो Chowmein जो है वो गर्म रहेगी और गरम-गरम Chowmein जो है वो भी बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के लिए कि मैंने भी सारा Chowmein एक साथ नहीं डाला है, मैं थोड़ी-थोड़ी करके पका रही हूँ जितना मुझे सर्व करना है। तो मैंने यहाँ पर आधा Chowmein डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो नमक जो है आपको Chowmein के ऊपर इस तरीके से डाल देना है, इससे जो है नमक अच्छे से Chowmein में मिल जाती है। अच्छा, अब जो मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ ना, ये मैं मसाले का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो हर एक स्ट्रीट वाले Chowmein में मसाले का इस्तेमाल करते हैं। तो Chowmein के लिए ये अलग से एक मसाले आती है, तो मैं उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये हमारे लोकल एरिया में ये आसानी से मिल जाती है। तो अगर आपके पास Chowmein की ये मसाला नहीं है तो आप यहाँ सब्जी मसाला का इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो
Chowmein के लिए ये जो मसाला है ना, बहुत ख़ास होती है। इससे ही कहिए तो आपकी जो Chowmein होती है ना, इसी से स्वादिष्ट बनती है। तो शायद ही किसी ने आपको बताया होगा कि Chowmein के लिए अलग से एक मसाले आती है जो Chowmein में ये डलती है। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं जो Chowmein की जान है, जो ये चीज़ तो डलती ही है, तो हर स्ट्रीट वाले इसे इसमें डालते हैं। तो मैंने इसमें डाल दिया है टमाटो सॉस और अब मैं इसमें डाल दूँगी चिली सॉस। तो फिर से मैं कह रही हूँ कि जैसा आपको तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें तीखा का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन Chowmein थोड़ी स्पाइसी रहती है तो बड़ी मज़ेदार लगती है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी सोया सॉस। तो सोया सॉस जो है मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ डार्क सोया सॉस का। तो डार्क सोया सॉस का आपको इस्तेमाल करना है, इससे जो है आपकी Chowmein की कलर बहुत अच्छी आती है। तो मैं यहाँ पर दो ढक्कन का इस्तेमाल कर रही हूँ और जो Chowmein की जो कलर होती है ना, जो स्ट्रीट में मिलती है, उसकी कलर जो आती है Chowmein की, वो सोया सॉस की वजह से ही अच्छी कलर आती है। तो ये तीन सॉस आपको अपने Chowmein में डालना है, तो जिससे आपकी Chowmein जो है बहुत टेस्टी बन जाएगी। तो ये सॉस डालने के बाद आपको अच्छे तरीके से Chowmein को मिला लेना है। तो फ्रेंड्स, ये फुल ऑन स्ट्रीट की रेसिपी है जो मैं आप तक पहुंचाई हूँ ये रेसिपी। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। तो ये देखिए हमारी जो Chowmein है वो अच्छे तरीके से मिल चुकी है, आप देख सकते हैं और कितनी अच्छी बनी है, आप इसकी कलर भी देख सकते हैं। तो बाज़ार वाली जो Chowmein है ना, वो आसानी से आप अपने घर पे बना सकते हैं। हर एक छोटी-छोटी जो टिप्स थी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और एक टिप्स मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ कि जब भी आप इसे इस तरीके से मिला लेंगे तो उसके बाद आप ना इसे चूल्हे पे या गैस पे चढ़ाकर नहीं रखें, क्योंकि इसमें सॉस होती है और वो सॉस जो है वो कढ़ाई में चिपकने लगती है, तो उससे बहुत अजीब सी टेस्ट आ जाती है Chowmein में और जो Chowmein की जो टेस्ट है वो भी ख़राब हो जाती है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। तो हमारी जो सॉस है वो Chowmein के साथ अच्छे से मिल चुकी है, तो मैं भी इसे चूल्हे से इस तरीके से उतार लूँगी। तो लीजिए अब क्या करना है, अब आपको सर्व करना है। तो स्ट्रीट वाली रेसिपी है भाई, स्ट्रीट की रेसिपी आपके घर आई है तो अब इसे सर्व भी तो स्ट्रीट स्टाइल करना होगा ना। तो इस तरीके से आपको ले लेना है छोटी प्लेट जो स्ट्रीट में मिलती है, तो इसमें आपको सर्व कर देना है। ये देखिए Chowmein, और अब इसके ऊपर डाल देना है थोड़े से टमाटर सॉस, गाजर, प्याज और या फिर खीरा, जैसा आपको जो पसंद हो आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों के साथ आप ये Chowmein सर्व करें। सब कोई आपके फ़ैन नहीं हो गए ना तब मुझे कहना। और इसे बनाना तो बहुत आसान है और सबको बहुत पसंद आएगा। तो अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और हाँ, आप लोग लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के बाद लाइक ज़रूर कर दें याद से, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और मुझे खुशी भी मिलती है। तो Chowmein को आप इस तरीके से सर्व करें और सबको खिलाएं, सबको बड़ा पसंद आएगा। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ और कुछ नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, आप इसे एंजॉय कीजिए।